सलोप महला चौथा साकत जाए निवह गुर आगय मन खोटे कूड कूड यारे साकत दा मतलब प्रभू देनालो तुटिया हुया जो इंसान है ते थी साकत शबद बहु अचनी है साकत जाए निवह गुर आगय साकत मनुख सत्गुर दे अगय जाके निवह जाए साकत मनुख राबनाल रुटिया हुया बन्दा गुरु अगय जाके निवह जान्द है चुक जान्द है, मत्था टेक दै मन खोटे कूड कूड यारे मन दा मतलब मन करके पर ओ मनो खोटे ही रिंदेने ते खोटे होन करके कूड दे वपारी बने रिंदेने कूड यारे दा मतलब कूड दे वपारी कूड दे कार, चूठ दे कार जो मनुख राबनालो टुटिया हुया है कई वार ओ सत्गुर दे अगय जानिवदा है मत्था जाके टेक दिन दै लेकिन मन करके खोटा ही रिंदा है और मन दे विच खोट होन करके ओ कूड दा चूठ दा वपारी बने रिंदे ते ओदी निशानी की कि में समझाजन दिये जां गोर कहे उठो हो मेरे पाई बेह जाहें कुसर बग उलारे इन जां गोर नहीं पड़ना जां जां गोर कहे जां दा मतलब जदो ते कुसर दा मतलब कुसर के विच वार के लोक के जिनों सी कुसर मुसर के दिनने बग लवारे दा मतलब बग ले आंदी तरह जदो सत्गुरु सिखान आख़दा है कि हे मेरे प्रावव उठो उठो दा मतलब सुचेत हो रभी रहाते चलो बह जाएं कुसर बगलारे ता ओ जो साकत ने बगले आमांग विच्चे ही रालके बै जाने ने कुसर के बै जन दे ले ओ सुचेत नहीं हो दे जदो गुरु सिखा नों कहें ले ला उठो यानि सुचेत हो वो साच्दे नाल जुडो सच्चे राहां ते तुरो उठ्दम करो ता ओदों जो ऊड़े आर ने जो चूठी मुठी जाके गुरु अगे निवे होई ने ओ कुसर के बै जन दे ने पाव के विच रड़े रेंदे ने पर साच्दे राहां ते तुर दे नहीं सुचेत नह हुम दे गुरु दे बचना ते अमल नहीं कार दे गुर्शिक्खां अंदर सत्गुर वर्तै चोन कड्धे लधो वारे इनु गुर्शिक्खा नहीं पड़ना बिंदी लगा के गुर्शिक्खां गुर्शिक्खां अंदर सत्गुर वर्तै चोन कड्धे लधो वारे लद्धो वारेदा मतलब लाद परख दे वेले जदो परख कीती जन्दी है जदो इनसान नों परख आजन्द है किसे कस्वटी ते लागे गुरु साथ केंदने साकत दे हिर्दे विच कूर वस्त है कि गुरु सिखा दे हिर्दे विच सत्गुरु वस्त है गुरु सिखा अंदर सत्गुरु वर्त रहा है गुरु दी मत वर्त रही है गुरु दी सोच वर्त रही है इस करके सिख्खा में चराल के बैठे हुई साकत लादविले चोन के कड़े जान देने लादविले दा मतलब जदो परक कीती जान दी है जदो परक हुन दी है तो वक्रे हो जान देने पाव कि उपरख दे अंदर पूरे नहीं उतर दे ओए अग्गे पिछे बह मुहु छपाएन ना रलनी खोटे आरे ओगा पिछा बह के बथेरा मुह लुकान देने अग्गे हो गए पिछे हो गए अग्गे पिछे होन दा मतलब के मुँछ पांदे रेंदेने लुक दे फिर देने नारलनी खोटे आरे खोटे आरे दा मतलब कूड दे वपारी पर दो कूड दे वपारी ने ओ सिखां वीच राल दे नहीं ओ अपने कूड नू छाड़ दे नहीं बार दा पहनावा उन्ना दा भी तर्मियावाला हुंद है बैठे ओवे गुरु दी शर्न विच कई वार हुंदेने लेकन गुरु सिखांदे विच रालदे नहीं क्योंकि उन्ना दी सोच दे अंदर कूड है उन्ना दी सोच जडिये चंगी नहीं है उन्ना दा पाख सो ओथै नाहीं जाए कूड लहन पेडारे पाख दा मतलब ये थे है खाजा खुराक कूड दा मतलब चूट पेडारे दा मतलब पेडांदी तरह पेडा मांगू जो राबना नो टुट्या हुया है उन्ना दा खाना उन्ना दी खुराक गुरु सिखांविच नहीं हं दी इस वास्ते वो पेड़ा वांक किसे होर जाके बूळव देने किते होर जाके बूळव देनेBen पेड़ागंदगी दे टेरते जापिंदियाने। पेड़ागंदगी देरते जापिंदियाने। पेड़ागंदगी देरते जापिंदगी देरते जापिंदियाने। विचारे अपने मंदे अंदर वसावे जे चाइए भी। पेड़ागंदगी देरते जापिंदगी देरते जापिंदगी देरते जापिंदियाने। बोल ही बोलेगा बेशक ओनों तुसी आत्मक जीवन देन वाले भचना दी खुराक देना में चाओ था। हर साकत सेती सांग ना करियो हो वे मारे सिर्जन हारे। बारनीकत मरी हुई है जमीर मरी हुई है अंदरों होरने बारों होरने देर चोटव देवपारी ने ऐसे लोकताont थि संगत ना करिए। क्योंकि जो जैसी संगत मिले सो तैसो फल खाए जे मारें दी संगत विच्रांगे ता सुभाविक तोरते साधे अंदर कोई ना कोई मारा करम आ जाएगा पगत कभीर जी केंदने बांसन कारो परसी है तोकच लाग दाग जे काले पांडे नो टाच करोगे कोई ना कोई दाग लाग जाएगा इसलिए चंगे इनसान ना दी संगत करो जिड़े ऐसे इनसान ने चूट फरेब देवपारी उना दा साथ ना करो जिसका ए खेल सोई करविक है जन्नानक नाम समारे जिदी ए खेल है ए सारा संसार जिदा रचाया हुया खेड है सोई कर सोई दा मतलब ओ प्रभु करदा मतलब करके राच के वेखे दा मतलब वेखदा है संभाल करदा है जिस्ता ए जगत रूप खेल है, खुदरत रूप खेल है ओ प्रभू आप ही इसनो रच के एदी संभाल कर रहा है इसलिए गुरुजी केनने जन नानक नाम समारे कि हे दास नानक तुँ प्रभू दे नाम नो संभाल नाम दा मतलब हुकम क्योंकि जिस्ता ए खेल है, ओ कारके वेख रहा है, राच के संभाल कर रहा है इसलिए नानक तुँ रभी गुणा नो रभी हुकम नो आपने हिर्दे दे अंदर संभाल रभी गुणा नो इंप्लिमेंट कर रभी रजादे विच्तुर, महला चौथा सात्गुर पुरुख अगाम है, जिस अंदर हर उर्तारया अगाम दा मतलब पहुँचतों परे उर्तारया दा मतलब हिर्दे अंदर तारन कीता है सात्गुरु अगाम पुरुख है साठी पहुँचतों परे है मतलब असी गुरु दे गुनादा गुरु दे ज्ञानदा अंत नहीं पा सकते ते प्रभु नो गुरु ने अपने हिर्दे दे अंदर परूता हुया है इसलिए जो गुरु है उँ अगाम पुरक प्रभु दा ही रूप है क्योंकि उन्हें अपने हिर्दे अंदर अपनी सोच दे अंदर राबन उतारन कीता हुए सात्गुरु नो अपड कोई ना सक्कई जेस वाल सिर्जन हार या अपड कोई ना सक्कई दा मतलब सात्गुरु दी कोई बराबरी नी कर सकदा सात्गुरु तक किसे दी पहुंच नहीं है तस सत्गुर्दी बराबरी कोई नहीं कर सकता क्योंकि सिर्जन हार प्रभु आप सत्गुर्दे सिर्ते राखा है वल दा मतलब वल है यानि राखा है सत्गुर्दा राखा प्रभु आप है इसलिए गुरुदी बराबरी कोई नहीं कर सकता सत्गुरु का खडग संजो हर पगत है जित काल कंटक मार विडारया खडग दा मतल हुंदा है तलवार करपान संजो के जिरह बक्तर जांगविच शरीर दी राखी वास्ते पाई हुई लोह दी पुशाक काल कंटक दा मतलब है जो मौत कंड़े दी तरह चुबन वाली है मतलब दुखदाई काल दुखदाई आत्मक मौत सत्गुरु दी खडग ते संजो प्रबु दी पगती है खडग दा मतलब तलवार जिस तिनाल दूजे दिवार करना है ते संजो दा मतलब जिस ता जिस तो दूजे दिवार तो बचना है एस सत्गुरु दी जो खडग है तलवार है करपान है ओ और संजो लोहे दी जो कुशाक है ओ है हर पगत प्रभू दी प्रेमा पगती रब्भी गुणा दे तार नी होना रब्भी जो गुणन है एही एक ऐसी तलवार है जिस ते नाल असी अउगना नुमार सक दे है जिदे कोल साच है ना साच दे नेड़े चू उठनी आएगा दया दे नेड़े कुधया नहीं आएगी ते जे कुल काम क्रोध लो मो साड़े ते वार कार दै ता जिस ते अंदर ए शुब गुणने ओ दे नेड़े एक काम क्रोध विनी आ सक दे परताब तुमारा देखके जमदूत छड़ जाएं ता एना विकारा नो खतम कर ली और एना विकारा तुम बचा वास्ते जो प्रबूदी पगती है रब्वी गुनने ओही गुरू दी तलवार है और ओही गुरू वास्ते खैसंजो है जित काल कंटक मार विडा रहे है जिस दे नाल गुरू ने आत्मक मौत नो मार के परेश उठ दिता है जिस करके गुरू दे नसदीक आत्मक मौत नहीं ओंदी और जो गुरु दे इना गुणान उतारन करदा है ओवि इस आत्मक मौत तों बाच शन्दै सत्गुरु का रखन हारा हर आप है सत्गुरु के पिछे हर सब उबारिया उबारिया दा मतलब बचा लेया पिछे दा मतलब सत्गूर्व्द पूर्णे आते जो तुर्ण वाले ने जो सत्गूर्व्द पिछे तुर्ण रहेने हर के संत बतावो मारग हुआप चली ता सत्गुर्द आराखा प्रभु आप है सत्गुर्द पूर्णया ते तुर्ण वाले सारया नुहीं प्रभु ने बचाले हन्दा है जो भी सत्गुर्दे पूर्णे आते तुर्दे ने जो भी गुर्वानी अंसार जिन्दगी जीन्दे हन उना नुप्रभू आत्मक मौत को बचा लें दै जो मन्दा चित्वे पूरे सत्गुरु का सो आप उपावन हारे मारे आ उपावन हारे दा मतलब पैदा करन वाले नू चित्वे दा मतलब जो सोच दा है लोच दा है जो मनुक पूरे सत्गुर दा बुरा लोच दा है उनू आप सिर्जन हारने मार दिता है एदा मारन दा मतलब है नहीं कि राप उनू शरीर करके मार दिन दा है जो मनुख पूरे सत गुरुदा बुरा लोच दे। जो मनुख पुरे सत गुरुदे दस्से मारग दे चलदा अरवी नहीं और गुरुदे उल्ट भी भूलदा है उन्व प्रभु ने आप ही मानो आतमु क मुत्से मार दिता है एहे गाल हुवे हर दरगाह सच्चे की जन्नानक अगाम वीचार्या जो एहे गाल है ना, इनू गाल नहीं पढ़ना, गाल पढ़ना है गग्येति अद्दक लगाके जैसी गाल पढ़ा थे उद्द मतल हो जेगा सड़ागला एते है गाल corps एह गल होवै हर दरगा सच्चे की जन्नानक अगाम विचारेया। सच्चे हरी दी दरगा विचे न्या हुंदा है। ते गुरु जी केंदने इस चीज दी समझ पैंदी है जदों असी अगाम प्रभु नू विचार दे हां। जदों अगाम प्रभु दे नाल सी सांज पांदे हां गुणा नल। जदों दे गुणा दे तारनी हुंदे हां। जदों सी रभ्मी रदा मुताबक तुर दे हां। ता सानु इस गाल दी समझ पैंदी है पिए गाल सच्चे दी दरगा दे अंदर वापर दी है। विचार कर दे हां। उना गुणा मुताबक जिन दे हां। रभ्मी रजा नू समझ दे हां। कुद्रत दे बजवे नेमा नू समझ दे हां ता सानू समझ पैंदी पिए जो गाल लेना एप रभ्मी दरगा विच वापर दी सा रहें थे। मतलब हारिक नू रभ्मी रजा दे विच रह नहीं पिंदा है। रभ्मी रजा दे अंदर जे कुई चंगे करम करेगा। जे मारे करम करेगा जे फल स्मझ दे न रजांत नहीं बोलना जे बोलनागे न सुथा बिंदी लगांकर आके। जो मनुक सुते हुए भी सचे हरी नो सिमर देने ते उट के भी प्रबूदी सिप्ट सला कर देने सुते हना मतलब सौन लगया मी ते जागन लगया मी पाव की सारा जीवन सौना है सौन लगया ने तामी रब्मी याद विचने जागेने तामी रब्ही याद विचने मनुख्खा जनम से विरले जुग में जानिये मनुख्खा जनम विच एह हो जे मनुख्ख विरले लब देने जो गुरुदे सन्मुख रहके गुरुदी शर्न विच रहके इस तरह प्रबुदे गुणा दा अनांद लेन देने रवे दा मतलब मान देने जो रब्मिं कुणा दा अनांद मान देने साच दा दया दा इनानों implement करके इना तो पैदे होई होई खुशी नों जो मान देने उविरलेने हों बले हारी तिन कव जे अंदिन साच लवे लवे दा मतलब जो बोल देने अंदिन दा मतलब हर रोज मैं उना तो सदके हां जो हर रोज पाव हर पल साच बोल देने उना तो मैं कुर्बान हां वारने हां सदके हां मनतन, जिन मनतन सच्चा पामधा से सच्ची दरगाह गवे, गवे दा मतलब गवन करदेने, पहुंच देने, जिन्ना मनुखा नू मन विच ते शरीर विच प्रभू प्यारा लगदा है, पामधा दा मतलब पहुंदा है, प्यारा लगदा है, जिन्ना नू मन करके, तन करके, स ፯ान्दश्छ बीकियों. जन्नानक भोल्ले सच नाम सच सचा सदा नमे नमे दा मतलब नमा नमीन नमा नरोवा दास नानक वी उस प्रबु दी सित्थ सला करदा है यानि दास नानक वी उस प्रबु दे सच्चे हुकम दी गाल करदा है सच्चे सित्थ सला करदा है जेडा सच्चा प्रबु सदा थिर रेन वाला है जो हमेशा नमा नरोवा है साहिम मेरा नेत नमा सदा सदादातार रब कर दे पुराना नहीं है रब हर पल ही नमा है रब ही गुणा देन आल जे प्यार पाओगे हर पल नमा सुक नमा प्यार मिलेगा सलोक महला चौथा क्या सवना क्या जागणा गुर्मुख ते पर्वाण ते दा मतलब ओ सौना की ते जागना की जो मनुख सत्वर दे संवुक रहँदे ने गुर्मुख दा मतलब जो गुरु दे शर्न विच रहँदे ने उना लई ये दोवे हालता हैं एक को जिंगा ने सुकते भी परवान ने, जागदे भी परवान ने, सौन तो लेके जागन तक, जागन तो लेके सौन तक, ओ परवान ने, जो गुरू दे चरना दी, हजूरी विच ने, जो गुरू दे दसे राहा ते चल देने, जो गुरू दे सनमुख ने, जो गुरू दे दिते वे उफ ला पुरख परद्हान सासता मतलब स्वास लेंदेया ते गिरासता मतलब ग्राई मुझ बांदेया रूटी खांदेया पोजन खांदेया गुरू पात्वाटिशह जी कहने झạtने उननों प्रभू एक दामवी नी विसर्दा एक पाली वी नी विसर्दा ओ मनुक सरब गुण संपूरं ते उत्तम हुं देने ओ परधान ने जिना नुसास गरास कदे राब नहीं पुल दा रभी गुण नहीं पुल दे जो हमेशा रभी याद विच ने जिना दी याद विच रभ है रभी गुण ने ओ पूरे ने ओ सरब व्यापक प्रबुदा रूप ने ते ओ परधान दा मतलब महान ने ओ आदर योग ने सतकार योग करमी सत्त गुर पाई ए पंधिन लग गये थियान करमी दा मतलब रह मत्ना ला पर गुरू कि वें मिल दाय प्रबू दी महर दिनाल गुरू मिल दै ते गुरू जी कहने ने अन दिन लग गये त्यान दिन रात हर समय फिर त्यान प्रबू दे विछ लग जन्द है जदो गुरू मिल पें दै त्यान प्रबू विछ लग जन्द है यह थे त्यान लग जन्दा मतलब नहीं कि उदी समाध विछ बैजने ए चीजह न समझनवाल गयाने उनादा त्यान प्रबू विच रहिए जान अदे त्यान विच प्रबू रहिए ओं वकत ऐस गल नू त्यानविच रखके जीन देने कि मेरे हर करम नू रब वेख रहा है, मेरे हर बोल नू रब सुन रहा है, मेरी सोच नू रब जान दे, ओ इस गल नू त्यानविच रखके जिन्दगी जीन देने, जदो किसे नल बोल देने, ओदो में ओना दे त्यानविच र इस चीज नो त्यान विच रख की जीनी त यह मही जीवेजा सकता है गुरूदी गुर्पादिनाल तिनकी संगत मिल रहा दरगाह पाई मान ए थे रहा नहीं पढ़ना रहा ए फश्ट परसन वास्ते है रहा मैं रहा ते पाई नहीं पढ़ना पाई मैं पावा तिनकी संगत मिल रहा दरगाह पाई मान गुरु जी कहने ने मैं में उनना दी संगत विच मिल के रहा ते मैं में प् ते ये लोचा साधी सारहां दी हुने चाहिएए जोवी बानी पड़न सुनन वाले ने कि मैं ऐसे पुर्खां दी संगत करा और मैं रब्भी दरगां विचमान पावां ए लोचा हुने चाहिए जए अंदर ये लोचा नहीं जए अंदर ये तांग नहीं जए अंदर ये वालवले नहीं हन ता फिर इस इनीन कर सकांगे इसलिए तांग सौन्दे वाह वाह उच रहें उठते पी वाह करें इनु वाह वाह नी पढ़ना वाह वाह ते सौधे नी पढ़ना जे सौधे पढ़ांगे तैदा मतलब होजेगा सौधा सूध एह सौन्दे सौन्दे दा मतलब सुथते हुए सौन्दे वह वह उचरें ओ सौन लग्या में प्रबू दी सिप्थ सला कर देने उठते पिवह करें ते जदो जाग देने ओदों में प्रबू दी सिप्थ सला कर देने नानक ते मुख उजले जे नित उठ समालेन उठ दा मतलब है उठ के ये दा मतलब है निकि सुते हो उठ के ये थे उठ के दा विशेश अर्थ है सुचेत हो के सुचेत हो के नानक ते मुख उजले जे नित दा मतलब हर रोज उठ दा मतलब सुचेत हो के गुरु जी कहने ने ओ मुख उजलेने ओ सतकार योग ने जो सदा सुचेत रहके प्रभू नु सिमर देने याद रख देने प्रभू दी सिप्त सला कर देने जो रब्मी गुणानों सुचेत होके implement करदेने उनना दे मुक्षदैव उज्वलने उननों हर्थांते मान आदर सत्कार मिल दे है इसलिए इसी सुचेत रहना है और सुचेत होके प्रबु दी सिप्त सला करनी है रब्मी गुणानों implement करने है मेहला चवथा सत्गुर सेवीय अपना पाय नाम अपार अपने सत्गुर्दी दस्सी होई कार करनी चाही दिये सत्गुर्दे दस्से राते तुरना चाही कि दूनिया दा कोई भी ऐसा इसा इंसान नहीं जिदे अंदर सचाई निर्पैता दया प्यार मुहबत ना हुए एक अलवक्री है कि कोई उना गुना नो जूज ना करे किसे नो अपने अंदरे ना चीजान दा एहसास ना हुए जाए ना चीजान दी कदर नो ना जान दा हुए पर जदो कोई सत गुरुदे दसे रात तुर्दे नो गुरुदे दित्ते ग्यान मुताबक जदो जिन्दगी जीन्दा है ता और रब्वी गुना देखा जाने नो अंदरों ही पालेंदा है अंदरों ही उस प्रभू नो पालेंदा है पाउजल डुबदेयां कढ ले हर दात करे दातार इनो डुबदेयां नहीं बोलना डुबदेयां बिंदी लाके डुबदेयां नो पाउजल दा मतलब पाउजल विच पाउजल की है ओस अंसार जित्थे विकारां दियां बढ़िगां बढ़िगां थिलाने जिते काम, क्रोध, लोब, मोजा, हन, सेत, लोब, कोप, चारे नदियां अग, इना अग्णा दे अंदर इना विकारां दे अंदर आम इंसान डूब रहे हैं ते पाउजल हारिक दे अंदर है, सोच दे विचने अउगण, उना अउगणा दे अंदर सोच गोते खारी है तब गुरुदी के इनने हर दात करे दातार, जिनना दे उत्ते राब रहमत करता है, जो गुरुदी शर्ण विच होंदे ने, उना नो प्रभू पवजल विच दूब दे नो कडलेंदे, विकारां विच दूब दे नो बचालेंदे, ओ इना विकारां दे अंदर गोते नी खा दे तन तन से शाह है जे नाम कर है वापार इनुसा नहीं पढ़ना ससे दे पैर्थले बिंदी ला के बोलना है शाह ते हैैं नहीं बोलना है कियोंक़ शाह बहुँ वचनी शवद है जो शाह प्रबुदी शिक्त सलादी दावपार कर देने ओ वड़ पागी ने ओ तंता योग ने तहन तहन से शाह है ओ जीव वनजारे तंता योग ने जे नाम करें वापार जो प्रभू दे हुकम विच्ट दूर दे हुए जीवन जीन देने जो रब्य गुणा दावपार कर देने वनजारे सिक्ष आम दे शबद लंगामन हार गुरु पात्षा जी कैंदने एह हो जे जो वनजारे ने रब्य गुणा दावपार करनवाले ने ऐसे वनजारे सिक्ष गुरु दी शर्ण विच ओंदेने वनजारे सिक्ष आम दे जेड़े रब्य गुणा दावपार करनवाले ने ओ गुरु दी शर्ण विच ओंदेने शबद लंगामन हार ते गुरु ओनानु शबद राही संसारतों पार उतारनवाला है अपने शबद उपदेश राही ओनानु संसार सागरतों पार कर दिनने जननानक जिनको कृपा पई तिन सेवेया सिर्जनहार किरपा नी पढ़ना कृपा बोलना है क्योंकि अध्दारारा है जन नानक जिनको कृपा पई तिन सेवया सिर्जन हार हे दास नानक सिर्जन हार प्रबूदी सिप्त सला ओही कर देने जिन्ना दे उत्ते प्रबूदी रहमत हुन्दी है जिन्ना दे उत्ते प्रबूदी बक्षिस हुन्दी है ओ प्रबूदी सिप्त सला कर देने पोड़ी, साच सच्चे के जान पगत हैं साच सच्चा जिन्नी अराध्या, जो मनुख सच्चे हरी दी सच्मुच सिफ्त सला कर देने असली पगत ओई ने, शाच सच्चे के जान पगत हैं जो मनुख सच्चे प्रबूदी साच्मुच सिफ्थ सला कर देने दिलों असली सच्चे पगत प्रबूदे ओने सिफ्थ सला करनना मतलब जो सच्चे प्रबूदे गुणानू इंपलीमेंट कर देने मन बचन और करम करके असली सच्चे पगत राबदे प्यारे ओने जिन गुर्मुक खोज टंडू लेया तिन अंदरों ही साच लद्धेया गुर्मुक दा मतलब गुरु दे जरिये गुरु दी शर्ण विच आके जो मनुक गुरु दी शर्ण विच रह के खोज देने तूर देने यतन दे नाल पाल देने ओ अपने अंदरों ही प्रभुन लब लें देने रबनों बाहर लबन दी लोड नहीं है रब मेरे और तोहड़े अंदर है पर जो गुरुदी शर्ण विच रहे के मतलब गुरुदी दस्से राहाते चल के गुरुदी सोच नो अपना के गुरुदी ज्यान नो अपना अधार बनाके अपने अंदर नो खोच देने सेल्फ एनलसिस कर देने ओ अंदरों ही रबनों लब लें देने जो रोज आपना विचार कर रहे हैं कि हारिक दे अंदर सचाई, दया, तरम, ती, रज, आदिक गुन लेने ओ उना नो लब लेंदेने, उना नो प्रगट कर लेंदेने, उना विच लीन हुज अंदेने गुना विच लीन हुजाना ही प्रबु विच लीन हुजाने उन बंदा चाहे ते अपने अंदरों राबनों परगट कर ले ये ते बंदे ते डिपेंड करेगा नो, बंदे दे अंदर सचाई भी है, जे चाहे ताए सचा बन जाए, ते बंदे दे अंदर चु उठुए चाहे ते कूड़ियार बन जाए साच साहिब साच जिन्नी सेविया, काल कंटक मारतिनी साध्या, काल कंटक दा मतलब कंडे वांग, काल जो कंडे वांग दुखदाई है, साध्या दा मतलब जित्या, जिन्ना मनुक्खा ने सच्चा साइं साच्मुच सेविया है पाव जिन्ना ने साच्मुच दिलों रबी रजा मताबक जिंदगी जीवी है प्रबूदी सिप्त सला कीती है उन्ना ने दुखदाई काल नो मार के काबू कर ले है उना दे आत्मक मौत उना ते कुई प्रभाव नहीं पान दी वो आत्मक मौत नो काबू कर लें देने वो आत्मक मौत ते मार दे नहीं साच सच्चा सब्दू वड़ा है साच सेवन से साच रलाध्या रलाध्या दा मतलब राल जान देने सेवन दा मतलव जो प्रबू दी सिप्त सला कर देने जो रब्मी रजाविश्तुर देने जो सच्चा हरी सब तो वड़ा है उस दी सिप्त सला जो मनुख कर देने उस मनुख उस प्रबू दे विच ही साच दे विच ही मिल जान देने सच सच्चा सब दो वड़ा है कि जो सच्चा प्रबु है उसार या तो वड़ा है सच सेवन जो सच्चे प्रबुदी सिर्थ सला कर देने जो उस प्रबुदी रजा विस्त देने से सच्च रलाध्या उसाच दे विचे मिल जान देने जो सच्चे दे गुणा दे तारनी हुं दे सच सच्चे नो शावास है सच सच्चा सेव फलाधया फलाधया दा मतलब फाल लादया फाल प्राप्त कीता सच रूप सच्चा हरी सच्चा दा मतलब सच रूप हरी शावास दा मतलब तनता योग तान है सच्चा प्रभू जो मनुख साच्मुच सच्चे दी अरादना कर देने जो मनुख साच्मुच यानी दिलों प्रभू दी सिप्त सला कर देने उननों उत्तम फल प्राप्त हुंदा है पाव क्यों अपने मनुखा जीवन नो सफल कर लेंदेने जो सची मुची दिलों रब्वी गुना देतार नी होंदेने सलोक महला चौथा मनमुख प्राणी मुगद है नाम हीन परमाए मुगद दा मतलब मूरक मनमुख दा मतलब आप हुदरा जो गुरु ग्यान मताबक जिंदगी नी जीनदा जो संसार दे जीवन दे तरम दे कनुना आदिक नो तोड़दा है आप हुदरा है मुगद दा मतलब मूरक आप हुदरा मनुख मूरक है नाम हीन परमाए परमाएदा मतलब पटक दा फिर दा है ती जिंदगी दा कोई एम नहीं है एमलेस जिंदगी हुदी ऐसे बंदे दी बंदा मूरक है जो रब्य गुणा नो विसार के ऐ शंसार दे अंदर पटक दा फिरदा है ऋडको डोले खांदा फिरदा है बिनगुर मन्वा नाटके फिर्फिर जुनी पाए मन्वा दा मतलब होच्छा मन सत्गुर्दि शर्न विच आओन तो बिना एः होच्छा मन तिकदा नहीं मन तिकन दा मेनिंग की है मन पिकन दा मेनिंग है कि मंदा कूँ उच्छा सच्छा गोल बन早ए जिमें साधा गोल हो जाए कि सच्यार असी होना है मन बच्चन करम करके साच देतार नहीं होना है फुर सच्यारता दे उत्ते मन टेक देई नहीं मन विच कदे चूट, कदे एर्खा, कदे फ्रेब, कदे नेगिटिविटी कि मैं असी overthinking दे शिकार हुडन आ नाचांदया हुया मी असी निन्दा-चुगली-बदखोई कार देया समझ हुन देया हुया मी असी मिठधे और प्यारे बोल नहीं बोल दे सोज हुन देया हुया मी असी पठक दान देया शब्दावली पैडी बोल देयां सोच सडी चंगी कई वार नहीं न रंदी एदा इक्कुल कारण है कि एसी गुरु दी पावन बानीन जीवन दा आधार नहीं बढ़ाया ता गुरु जी केंदने सत्गुर्तों बिना एहोच्छा मन टेकदा नहीं फिर फिर जूननी पाए जूननी दा मतलब पशू विरतियां ओ मुड'mुड के पशू विरतियां मिच पठकदा है पइंदा है कदे लेंदर कुत्ते दी बिरति पैदा हो जंदी है गुर्मंत्र हीनस से जो प्रानी त्रिगंथ जनम प्रिष्टनें, कूकरें, सूकरें, गर्दबें, काकें, सर्पनें, तुल खलें ऐसे जनम दे अंदर ओ मूरुख बंदा इन अजूना दे बराबर है जो गुरु ग्यान तो सखना, जो साच तो सखना है हर प्रभ आप दयाल होहे ता सत्गुर मिलेया आए ता गुरु जी कएदें, जी प्रभु आप दया करे ता सत्गुर आके मिल पहर गिंदाए यनि जदो राब किसी ते रहमत कर दे न ओदो उन गुरु दा मिलाप हुन दे यनि प्रभ रभी रजा दे पातर जो बाड़ दे ने ओ गुरु दा मिलाप थन थन आए चीज बहुत प्यारी ये समझनवाली है राबदी किरपा जदो हुंदियों तो गुरु मिल दे ता एदा मतलब राबदी किरपा की हुई गुरु नू मिलना गुरु दे दस्य राते तुर्ना गुरु दी पावन बानी नूं इंप्लीमेंट कर लेना ही राबदी किरपा है उन जिदे ते राबदी किरपा हो गई एदा मतलब वो गुरु दी पावन बानी नूं इंप्लीमेंट कर रहा है ते जेड़ा राबद्य गुरु दी पावन बानी नूं इंप्लीमेंट करेगा और राबदी किर्पा दा पातर बन जाएगा दोमेगल्ना इंटरलेटिड ने न ता गुरु जी केंदने जिनना ते प्रबु द्याल हुन्दा है उनानुसत गुरु दा मिलाप हुजन्दा है जन नानक नाम सलाह तू जनम मरन दुख जाए जनम मरन दा मतलब है जनम तो लेके मरन तक दा सारा दुख चला जन्दा है तक गुरुक पाश्याजी केनने हे दास्नानक इस वास्ते तु प्रबुदी सिप्त सला कर नाम सला तो ना मतलब प्रबुदी सिप्त सला कर रभी गुना दा ताहर नी हो इस तरह करनल की होगा जनम मरं दुख जाए तेरा सारी उमर दा दुख मुख जाएगा जनम तो मरं तक दा दोख सारी उमर दा दोख तेरा ले जाएगा तेरी जिंदगी विच दोख नहीं आएगा इसलिए तू प्रबूदी सिप्त सला कर महला चौथा गुर साला ही आपना बहुबिद रंग सुपाए सुपाए दा मतलब सोने प्रेम विच टिक के बहुबिद दा मतलब कई तरह रंग दा मतलब प्यार विच गुर साला ही आपना गुरुजी केंद ने मेरा मन लोच दाय कि मैं कई तरह कई वल्वलें दे नाल मनों पामां दे नाल प्यारे सत्गुरुदी सिप्त सला प्रेम दे नाल करां सोने प्रेम नाल सुपाए दा मतलब सोने प्रेम दे नाल बड़े प्रेम नाल मैं अपने गुरुदी सिप्त सला करां दिली प्यार दे नाल कई तरीक्यां दे नाल ते गुरु दी सिप्त सला करनी गुरु दी रजाविश तुरना कई तरीके ने न जिमें अपच्छे ते आम गल्ला कर देयां अक्खा नल गुर्बानी अंसार विखना कन्ना नल गुर्बानी अंसार सुनना जवान नल गुर्बानी अंसार बोलना हत्था नल गुर्बानी अं मान कर के गुर्वानी अंसार अपनी सोच नो विशाल करना ए अनेका तरीके ने गुरुदी रजा विच तुरंदे ता में बड़े प्रेम दे नाल अपने गुरुदी सित्थ सला करां अनेका टंगा तरीके अनल सथगुल सेती मन रत्ता रख्या बंत बनाए इनों रता नहीं पड़ना जे रता पड़नग नम पूल लाजया तप फिर दा मतलव होज़ेगा रता कूँ आथे रत्ता रत्ता दा मतलब रंगया सेती दा मतलब नाल मेरा मन प्यारे सथगुल दे नाल रंगया गया है रख्या बनत बनाए दा मतलब गुरू ने मेरी मन नूँ सवार बना दिता है सोना बना के रख्या हुया है सत्गुर से ती मन रत्ता मेरा मन सत्गुर दे प्रेम विच रंगया गया ते गुरू ने मेरी मन नूँ सोना बना दिता है मेरी सोच नो सोना बना जेडा बंदा अपना प्यार गुरू ने नल बना लेगा गुरू दी पावन बानी नल बना लेगा वोदा मन सोना हो जाएगा वोदी सोच सोनी हो जाएगी जेवा सालाह नारजजई हर प्रीतम चेतलाए जेवा दा मतलब जीब मेरी जीब सिप्थ सला करकर के राजदी नहीं कदे एट नहीं की मैं बड़ी सिप्थ सला कर लिते हुन बंदना जबान कदे व बोलदा हां सकारात्मक बोलदा हां ते मेरी जबान जो है सकारात्मक बोल बोलके चड़ दिकला दे बोल बोलके रब्दी सिप्त सला करकर के राजदी नहीं हर प्रीतम चित लाए ते मेरा मन जड़ा है प्रबु दे चर्नानल लगा हुया है प्रबु दे चर्नानल प्रीत प्रबु देनाल ता फिर साड़ी जबान दे विच्छों कोई नेगिटिव बोल नहीं निकलेगा जे नेगिटिव बोल निकल रहने न ता एदा सिद्धा ज्या मतलब है कि अंदर हाले पॉजिटिविटी बनी नहीं है बाहर ओ चीजां ओन गाने जो अंदर परिगा पिगाने वस्तू दे विच्छों ओई वस्तू निकलेगी जो अंदर समाई हुई है जो पावे पांडे विच्छ वस्त सा निकला है क्या कोई करे विचारा जो पांडे विच्छ पाओगे ओई निकलेगा जे टंकी दे विच्छा पाक रखी तो थो दुद्त निकलना नहीं शर्बत निकलना नहीं जे चाह दी तंकी पर ये चाह निकलेगी, दुद्धी पर ये दुद्ध निकलेगा, शर्बद्धी पर ये शर्बद निकलेगा, जो अंदर है ओ बार निकलना है, इसलिए बंदा जदो बोल्द है ना, ओदो उदा पता लाग ज़न्द है कि ये दे अंदर पर कर की राजदी नहीं मेरा मन प्रभू नल प्यार पापा की राजदा नहीं नानक नामे की मन पोख है मन त्रिपते हर रस खाए मन दा मतलब मन विच नामे दा मतलब प्रभू दी सिप्त सला दी गुरु पात्षा जी कहने ने रजेवी कि में हे नानक मन विच प्रभू दी सिप सब्सक्राइक ता गुरु पाथिशा जी कहने ने मन दे अंदर प्रबु दी सिप्थ सला दी पोक है, मन ताई राज दै, जदो मन प्रबु दी सिप्थ सला कार दै, रब्बी गुणानों गान दै, ओदो मन त्रिप्थ हो जन दै, पौडी, सच सच्चा कुदर्त जानिये, दिन रातीं जिन बनाईयां, इनू राती नहीं पढ़ना, जे राती पढ़ांगे ते दा मतलब होजएगा, रती हुई, रंगी हुई, रातीं बहु अचनी शबद है, बनाईयां नहीं, बनाईयां, ता गुरु पाथिशा जी कहने ने, जिस प्रबु ने देन ते रात बनाए ने, ओ सच्च प्रबु कुदरत तो ही सच मुझ जापदा है, मलूम हुंदा है, कुदरत जानेगे ना मतलब कुदरत राही ही जानेयां जन्दा है, कुदरत विच ही जानेयां जन्दा है, कुदरत विच ही वस रहे, सच सच्चा कुदरत जानेगे, कुदरत ना मतलब कुदरत विच, बार नहीं है, कुदरत दे विचिये, कुदरत करके वस्या सोये, वक्त विचारे सो बंदा हुए, जाल, थल, महील, पूर्या, रवया विच बणा, जे बंदा कुदरत दे अंदर राबन नू जान लवे न, देखो आज जे इस कुदरत नू बचान दियां गल्ना हो रूगाने कि पानी नू सेव करो, हवा नू पोलूशन तो बचाओ, तर्थी नू बचाओ लेकन गुरु साब जी ने 500 साल पहला क्या है पमण गुरु, पानी, पिता, माता, तर्थ, महत 500 साल पहला गुरुजी केंदने जल, थल, महियल, पूरया, रवया विच वणा, सो प्रवचितना आवे, कितरा दुख गणा, काश बंदा ऐस कुदरत दे विच राबनु वेखदा, कुदरत दे नाल राबवर गा प्यार करदा, हर इंसान विच राबनु वेखदा, हर इंसान राबवर गा प्यार करदा, राबवर गा बहेवियर बनांदा, ता इस ती जिंदगी कैसी सुन्दर हो जंदी, सो साच सलाही सदा सदा, साच सचे कियां वड़याईयां, सलाही बिंदी लगा के मैं सलाहां, वड़याईया नहीं वड़याईयां, किया नहीं कियां, सो साच सलाही सदा सदा, साच सचे कियां वड़याईयां, मेरा मन चौंद है, कि मैं सदा उस प्रबूदी सिप्त सला करां और सदा मैं उस प्रबूदियां वडियाईगा आखाँ उदियां वडियाईगा दा इजहार कराँ उदे गुना नुगाँआ ऐस कुद्रत दे अंदर उस करते नुविखाँ सालाही साच, सलाह साच, साच कीमत किने ना पाईगा एथे पढ़ना है सालाही, बिंदी नहीं लानी है थे सालाही दा मतलब एथे है सलहोन योग जे नुपढ़ांगे ना सालाही ता एदा मतलब हो जाएगा मैं सलाहा एथे है सालाही, सालाही दा मतलब सलहोन योग सिफ्त करंदे जो योग है सालाही साचदा मतलव सलोहोन योग हरी सच्चा है सलाह साचदा मतलव ओधी वड़याई भी सदा थिर रहन वाली है सच कीमत किने न पाईया दा मतलव उस प्रभु दी कीमत भी किसे न नी पाई जो सच्चा प्रभु है, जो सलोहोन योग है, सदैव है जिदी सिप्त सलावी सच्छी है उदी कीमत किसे ने नी पाई उदा अंत किसे ने नी पाया जां मिलेया पूरा सत्गुरू ता हाजर नदरी आईयां आईया नहीं आईयां हाजर दा मतलब परतक जदों पूरान सत्गुरू मिल पेंदे तो वड़ाईयां परताक तौरत दिस पेंदियां ने जिड़िगा राबदियां वड़ाईयां ने जो राबदे कौतक ने ता ओ परताक तौरत दिस पेंदियां फिर बंदा राबदियां खुदरत दी कदर पांदा है देखो उसी में ऐस दुनिया नो वेख देया गुरु नानक पातिशा जी भी ऐस दुनिया नो वेख देया सानु ए दुनिया दुखदाई पर तीत हुन दी है पर गुरु जी केंदने ए दुनिया ता गीत गा रही है गावन तुदनों पाउन पाणी वैसंतर गाव है राजा यानि ऐसारी दुनिया गीत गारी है उनानों इसारा संसार संगीत दा रूप नजरी पहरे है सनु सूरत चंद हो सकदा है परेशान करनवाले दिस्ते होन पर गुरु जी कहने ने रवचन दीपक बने गगन मैताल रवचन दीपक बने ऐसारा संसार प्रभु दी मानों आरती कर रहा है प्रभु दे उत्ते मानों फुलना दी वर्शा कर रहा है उनानों जीवन दा संगीत नजरी पहरे है गाल संसार में विखन दीए गुरु जी के निनना विस्माद नाद विस्माद वेद विस्माद जी विस्माद पेद निक्की तो निक्की शेय तो हनों विस्माद दे अंदर ले जाएगी जदो गुरु दी नजरी दे नाल तक कोगे ता गुरु जी कहने ने जदो पूरा सत्गुरु मिल दा है ता जिडिया राबदिया वड़े आईया ने वो परताक नजरी ओंदिया ने चार चुफेरे साच गुरु मुख जिनी सलाहया तिना पुखा सब गवाईया इते पुखा नी पड़ना जे पड़ना पुखा तैदा वतला कुछ पुखा बंदा पर इते पुखदा बहु अचन है पुखा साच गुरु मुख जिनी सलाहया जो मनुख सत्गुरु दे सनमुख होके गुरु दी शर्नी पैके साच प्रबु दी सिप्त सलाह कर देने तिना पुखा सब गवाईया उना ने अपनिया सारिया पुखा दूर कर लेंगा ने उना दिया सारिया पुखा दूर हो जन दिया ने उना दिया त्रिशनावा मिट जन दिया ने उना दिया वाशनावा मुख जन दिया ने जिना ने गुरु दी शर्नी पैके प्रबु दी सिप्त सलाह कीती है उना इंसाना ने अपने जीवन दिया सारिया पुखा गवा झाल